क्या बोलते हैं?
Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone.
एल
चल रही है क्लास CLASS 11 physics की।
अच्छा।
हम सैंपल पेपर सॉल्विंग कर रहे हैं। यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे पेपर दिया गया है, यहाँ पे कंप्लीट पेपर है, 70 मार्क्स का है, फाइनल एग्जामिनेशन। बट हमारी तैयारी क्योंकि टर्म 1 और टर्म 2 की है तो हम केवल अपने सिलेबस के क्वेश्चंस को देखेंगे। पहला सवाल आपके सामने, will the momentum remains constant if some external force act on it? क्या अगर एक्सटर्नल फोर्स एक्ट कर रहा है तो मोमेंटम कांस्टेंट कर रहेगा कि नहीं रहेगा?
नहीं नहीं नहीं।
वेरी गुड, बिल्कुल सही। मोमेंटम किसी हालत में कांस्टेंट हो ही नहीं सकता भाई साहब, क्योंकि अगर मोमेंटम को कांस्टेंट, अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो होता है तब मोमेंटम कांस्टेंट होता है।
हम्म। हाँ सर।
क्लियर?
ओनली इफ, हाँ।
हाँ, क्योंकि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम जो होता है वो कहता है कि if external force is zero then momentum will remains constant.
External force is zero. Constant.
ये देखिए, ये थ्योरी लगती है, If F external equal to delta P by delta T, for F external to be zero, D P by D, sorry, D P by D T equals to zero के लिए F external equal to zero होने पर D P by D T zero होगा, मतलब पी कांस्टेंट होगा।
हाँ sir.
क्लियर?
हाँ सर।
इसको आप ऐसे देख सकते हैं कि एफ इक्वल टू होता है D P by D T. अगर एफ जीरो होगा तब एफ जीरो होगा जब पी कांस्टेंट होगा। क्लियर?
हाँ सर।
क्लियर हो गया?
यस।
और अगर पी कांस्टेंट नहीं है, है ना, तो मोमेंटम अगर कांस्टेंट नहीं है तो फोर्स एक्ट करेगा। इसका उल्टा, अगर फोर्स एक्ट कर रहा है इसका मतलब मोमेंटम कांस्टेंट नहीं होगा।
नहीं होगा।
क्लियर कि not clear?
Yes sir, yes sir.
Okay. Second question, the earth moving round the sun in a circular orbit is acted upon by a force and hence work must be done on the earth by this force. Do you agree this statement? Circular motion का क्वेश्चन
एक सेकंड, समझ सोच समझना पड़ेगा रुको sir. Earth moving moving round the sun in a circular orbit.
समझिए, समझिए।
Earth moving round a circular orbit is acted upon by a force. Force acted है. Hence work done must be done on the earth by this force. Work done कैसे होगा?
हाँ, तो होगा कि नहीं होगा?
नहीं होगा,
<clears throat> नहीं होगा। क्यों नहीं होगा?
क्योंकि वर्क डन नहीं होगा ना। वर्क डन भी
नहीं, वो तो रीजन यदि मांगा गया है तो क्या लिखेंगे भाई? अपन तो अनएग्री है, एग्री नहीं है, डिसएग्री है तो नहीं है, बट रीजन बताइए।
do you agree with the statement? नहीं sir, the statement is wrong. Reason sir, work done must be done on the earth. Sir must क्यों है? वर्क डन नहीं होगा ना।
कह रहा है वर्क डन जरूर होगा,
Because work done zero हो जाएगा ऐसे टाइम पे क्योंकि
वो कह रहा है कि वर्क डन जरूर होगा on the earth by this force.
क्योंकि ये तो सेंट्रीपेटल फोर्स होगा ना।
तो पहले बताइए क्या ये स्टेटमेंट सही है गलत है?
नहीं गलत है गलत है।
चलो गलत है। अब इसके बाद यदि मैं बोलूँ गलत क्यों है, तो इसके सपोर्ट में आप बोलिए ना कि क्यों गलत है।
सर ये सर्कुलर मोशन ये अब उसमें है ना सेंट्रीपेटल फोर्स में होगा ना।
हाँ
तो सेंट्रीपेटल फोर्स में तो वर्क मतलब लाइक नहीं लगता ना वर्क डन जो जीरो हो जाता है गेस।
एक वो तो नहीं लगता है, बट क्यों नहीं लगता है, जीरो क्यों होता है?
सर वो निकाला था शायद।
हम्म?
निकलता है ना इसका तो कुछ।
निकलता है कुछ?
डिराइव करके कुछ नहीं निकलता।
देखिए नहीं पता है आपको। चलिए देखिए, the statement is wrong, work done is zero because centripetal force can not do any work on the earth.
On the
तो रीज़न ये होता है देखिए कि जब कोई बॉडी या अर्थ है, सपोज सन के चारों तरफ घूम रही है, तो फोर्स बताइए सेंटर की तरफ लगेगा, और बेटा डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन टेंजेंशियल होती है, तो दोनों के बीच का angle W is equal to F dot S, F S cos 90 and cos 90 equal to zero, that's why your answer is zero.
हम्म। हाँ सर। हाँ sir.
ठीक है बेटा, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
ओके। हाँ सर।
चलिए, सो सेकेंड पार्ट हो गया। Next question, suppose a cyclist is negotiating a, uh, curve of radius r with speed, what is the condition under which skidding will occur? बताइए क्या कंडीशन होगी कि स्किडिंग हो जाएगी, कि वो फिसल जाएगा?
सर एक दो चीज़ें पता है वी ज्यादा होगा और आर कम होगा।
बताइए। वी ज़्यादा होगा और आर कम होगा।
कम।
यस, बिल्कुल सही, वेरी गुड, बहुत अच्छा। वी शुड बी लार्ज, जो कि एक्सीडेंट होते हैं मोड़ पर, और आर क्या होगा?
औ- और क्या होगा? अच्छा रोड हाँ हाँ स्मॉल होगा हाँ हाँ।
स्मॉल। और रोड सरफेस का फ्रिक्शन कोफिशिएंट अगर म्यू कम है तो भी फिसल जाएगा।
इतना
ठीक है, तो स्किडिंग होने के तीन केसेस।
हाँ सर।
बहुत अच्छा आपने यहाँ पे आइडिया लगाया कि वी ज़्यादा होगा तो गिरेगा, आर कम होगा तो गिरेगा।
हाँ और आर कम होगा तो गिरेगा।
बिल्कुल सही। चलिए third question done. Why does a cricket player lower his hand while catching a ball? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन।
हाँ सर ताकि अपना वो टाइम इंक्रीज कर सके इंटरवल का कैच कर।
पहले तो फॉर्मूला लिखना पड़ेगा,
ओ सर अगर थ्योरी वाइज बोला हो तो भी लिख
थ्योरी वाइज नहीं, फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, फिजिक्स है ये।
से कौन सा वो एफ वाला जो था?
हम्म, क्या होता है फॉर्मूला बोलिए?
F is equal to F is equal to impulse by time.
ओहो, गलत बोल दिया आपने, बिल्कुल गलत बोल दिया, अभी भी गलत है, दोबारा जीरो मिल गया आपको।
P by T P by T I mean वो पी।
Delta P by delta T ना।
Very good,
अच्छा सर वो तो वही तो चीज़ होती है।
ठीक है ना। नहीं, चीज़ नहीं होती है, एग्जैक्टली बताइए, आपको बताना पड़ेगा।
अच्छा ओके। सर मैं इम्पल्स नहीं लिखता वो, हाँ delta P by डेल्टा टी।
ओके, नहीं नहीं, इम्पल्स अलग चीज़ है। F equal to delta P by delta T.
अच्छा ठीक है।
Impulse ये है, देखिए इम्पल्स इक्वल्स टू होता है एफ इंटू डेल्टा टी, ठीक है।
Okay sir.
So F equal to delta P by delta T. अब देखिए अगर टाइम बढ़ाता है तो फोर्स क्या लगेगा, कम लगेगा। क्लियर?
सर तो मोमेंटम होता है ना पी।
हाँ तो भाई मोमेंटम का चेंज तो कांस्टेंट है।
हाँ हाँ सर।
अब कांस्टेंट मोमेंटम के लिए अगर फोर्स को कम करना है तो टाइम को बढ़ाना पड़ेगा ना,
हाँ हाँ सर, हाँ सॉरी सॉरी मैंने इम्पल्स बोल दिया, मोमेंटम है।
ठीक है ना। मोमेंटम तो फिक्स है कि बॉडी जो है 50 की स्पीड से आ रही हो, जाके उसको ज़ीरो होना है, तो मोमेंटम की अमाउंट तो फिक्स हो गई, जो लेन देन होगा मोमेंटम का।
हम्म। हाँ सर।
क्लियर?
हाँ सर, हाँ सर।
अब फोर्स की हर्टिंग केवल टाइम पे डिपेंड करेगी, तो टाइम बढ़ा दीजिए तो हर्ट कम होगा।
यस सर.
पढ़िए answer by lowering.
So by lowering his hand, the cricket player increases the interval in which the catch is taken. This increase in time interval results in the less rate of change of momentum. Therefore, in accordance with Newton's second law of motion, less force acts on his hand and the player saves himself from getting hurt.
बिल्कुल सही बात है, क्योंकि टाइम बढ़ जाएगा तो rate of change of momentum कम हो जाएगा, और कम हो जाएगा तो फोर्स कम हो जाएगा।
हाँ सर। time बढ़ जाएगा और rate of change ऑफ मोमेंटम कम हो जाएगा। हाँ सर।
क्लियर?
हाँ सर।
चलिए वेरी गुड। तो हमारा फोर्थ क्वेश्चन भी हो चुका है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत है।
करना पड़ेगा।
The acceleration time graph of a body is shown in the given figure. Plot the corresponding velocity time graph. Acceleration time graph दिया गया है और आपको इसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाना है। बताइए बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे?
नहीं सर।
नहीं बना पाएंगे। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले एक्सेलरेशन का टाइम के साथ रिलेशन इस पॉइंट तक कैसा है, लीनियर है, मतलब A is proportional to T। बोलिए यस कि नो?
टी। हम्म।
तो A is equal to K T. Clear?
हाँ सर।
अब हमको क्या बनाना है, वेलोसिटी। तो एक्सेलरेशन से वेलोसिटी जाना है, तो आप जानते हैं कि A equal to कितना होता है, ओहो हो गलत हो गया, V equals to होता है Integration A D T.
वी हाँ sir. A D T.
पता है कि नहीं पता आपको?
हाँ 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 sir.
V is equals to integration A D T.
A D T.
Clear?
हाँ सर।
या जब आप जानते हैं कि A equal to होता है D V by D T, तो A D T equals to D V हो जाएगा, तो इंटीग्रेट कर देंगे तो यहाँ पे v बन जाएगा और यहाँ पे ए डी टी।
D V by D T. D V होता है।
क्लियर?
हाँ सर।
तो a की वैल्यू कितनी है, के T D T, T की पावर वन है तो k, formula क्या होता है x की पावर n का, बताइए।
A T D
श्योर
एक्स की पावर एन का होता है X N X raise to power N minus one.
Sure आपको फिर से ज़ीरो मिलती है इस क्वेश्चन में, ठीक है ना
सॉरी मेरे को वो करना है, इंटीग्रेशन करना है।
जी बेटा।
सॉरी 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 तो एक्स अरे नहीं, X n plus one x raise to power n plus one by n plus one होता है sorry
X raise to the power n plus one upon n plus one ठीक है?
मैं वही सोचूं हाँ। हाँ सर
श्योर दोबारा आप उम्मीद ना रखें कि आपको दोबारा आंसर देने का मौका देगी किस्मत। वहाँ पर आपने जो पहली बार रख दिया, फिर आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, ठीक है?
हाँ सर हाँ सर।
तो one plus one upon one plus one K T square by by two clear हुआ?
हाँ सर।
तो ये आ गया हमारा फॉर्मूला किसका? वेलोसिटी का। V equal to K T square by two मतलब velocity is proportional to T का स्क्वायर
टी इसका स्क्वायर
ओके मतलब कैसा है बेटा ये?
हाँ सर।
स्क्वायरिक है इट मीन्स पैराबोला बनेगा। क्या बनेगा?
पैराबोला
पैराबोला। तो देखिए इसका ग्राफ किस तरीके से बन सकता है। यस ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये पैराबोला बन गया। बोलिए क्लियर?
हाँ sir.
Because v proportional to T square. Okay ये जो हमने निकाल दिया है acceleration proportional to t means velocity proportional to t square.
Okay sir हाँ समझा। हाँ हाँ।
Done
T square हाँ सर।
डन अब देखिए जस्ट इसके बाद जो है वेलोसिटी जो है सॉरी एक्सेलरेशन जो है यहाँ पे ज़ीरो हो गया है। दिख रहा है बेटा?
हाँ सर।
नीचे आ गया धड़ाक से। एक्सेलरेशन ज़ीरो हो गया है। एक्सेलरेशन ज़ीरो कब होता है?
यस सर।
जब वेलोसिटी कांस्टेंट होती है।
जब वेलोसिटी कांस्टेंट होती है।
ओके तो यहाँ देखिए इसके बाद में वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई है।
हम्म।
हो गई?
यस हाँ सर।
ये देखिए तो वो एटी का ग्राफ था। एटी का ग्राफ कैसे गया हुआ था? ये ये और ये ऐसा गया था।
सीधा
और ये वीटी का ग्राफ है। यहाँ पे भी कांस्टेंट हो गया। ठीक है?
हाँ सर।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं सर।
चलिए तो ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा था। बन जाएगा एग्जाम में आएगा तो?
हाँ सर।
एक बार इसकी प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। नए क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूर करें, ठीक है?
समझ आया हाँ सर। Yes sir. Body of five K G sir.
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन बहुत ही पोपट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है।
हो जाएगा ये। हो जाएगा आराम से हाँ सर।
और इसके बाद में क्वेश्चन नंबर इलेवन में हालाँकि एनर्जी लगी है, फ्रैक्शन ऑफ काइनेटिक एनर्जी, तो एनर्जी आपको आ नहीं रहा है, है ना?
ऑल गुड। अच्छा सर। हाँ सर हाँ सर।
चलिए क्वेश्चन नंबर टेन करिए, बहुत ईजी क्वेश्चन है ये।
आराम से कर रहे
एट न्यूटन और सिक्स न्यूटन का रिजल्टेंट निकाल करके एक्सेलेरेशन निकालने और डायरेक्शन भी बतानी है, मतलब कंप्लीट वेक्टर क्वांटिटी यहाँ पे पूछी जा रही है क्वेश्चन नंबर टेन में।
चलिए देखिए तो क्वेश्चन नंबर टेन बाकी बच्चे लोग देख लेंगे कैसे करेंगे। सबसे पहले फोर्स दिया हुआ है, दो फोर्स लग रहे हैं, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो भैया पाइथागोरस थ्योरम से नेट फोर्स आ जाएगा और acceleration equal to force by mass से एक्सेलेरेशन आ जाएगा। ठीक है बेटा।
हाँ सर।
अब इसके बाद डायरेक्शन निकालना है थीटा, तो यहाँ से परपेंडिकुलर गिरा दो और ये एफ वाई है, तो tan theta is equals to F Y upon F X. Clear?
F X हाँ सर।
तो I think six by eight दिया हुआ ना, हाँ बिल्कुल सही, सिक्स बाई एट, तीन से दो से काट दिए थ्री बाई फोर, तो tan inverse three by four आ जाएगा थीटा की वैल्यू।
हाँ सर सिक्स बाई एट है। हाँ सर वो थ्री बाई फोर three by four
क्लियर?
हाँ सर।
बस इतने पे छोड़ देंगे, आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। डन।
हाँ सर।
ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट भाई, question number eighteen, is is it लिखना चाहिए, is it easier to pull a roll, it is easier to pull a lawn roller than push it, explain using resolution of forces. चलिए करिए इसको क्वेश्चन को, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ये आ भी रहा है आपके एग्जाम में, बहुत बार आया है,
क्या बात कर रहे हैं
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई।
सर?
देखिए क्वेश्चन नंबर 18 में कह रहा है कि it is easier to pull a lawn roller, lawn roller को पुल करना जो होता है पुश करने की तुलना में आसान होता है। आपको रेजोल्यूशन ऑफ फोर्स दिखा के बताना है, या क्वेश्चन ये भी कह दे कि प्रूव it, तो आपको सॉल्व करना है। तो कैसे करना है? अब ये इतना बड़ा रोलर बना दिया है, बेवजह इससे मत डरो, कुछ नहीं है, ये लॉन रोलर है। अब दो सीन दिखाए गए हैं, एक में से पुश किया जा रहा है और एक में से पुल किया जा रहा है। ठीक है,
यस सर।
तो पहला केस पुश का है। अब आप देखिए, यदि आप इसे कर रहे हैं पुश, ठीक है, तो पुश फोर्स कुछ इस तरीके से जाएगा।
यस
बोले जाएगा कि नहीं जाएगा?
हाँ सर।
अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के साथ एंगल थीटा है, किसके साथ?
हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन
हॉरिजॉन्टल, क्योंकि यहाँ दो एंगल बन सकते हैं, वर्टिकल से ही बन सकता है, हॉरिजॉन्टल से। तो अगर आपके पास यहाँ पर आप पुल फोर्स कर रहे हैं तो F के दो कंपोनेंट यहाँ पे टूटेंगे, एक टूटेगा आपका F cos theta और एक टूटेगा F sin theta. बोलिए यस और नो।
साइन थीटा हाँ सर।
और साथ ही साथ आपके पास में नीचे की ओर इसका वेट फोर्स भी काम करेगा, W equal to M G. बोलिए यस और नो।
हाँ सर।
क्लियर कि not clear?
Clear.
अब जब दोनों फोर्सेस नीचे लग रहे हैं भाई, तो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ इसका तैयार कितना होगा?
हम्म।
R equal to F sine theta plus M G.
hmm,
Yes और नो?
हाँ सर भाई।
और you can say M G plus F sine theta भी लिख सकते हो, है ना बेटा?
हाँ sir.
M G plus F sine theta, ये आ गया नॉर्मल रिएक्शन। क्या आ गया बेटा?
Normal reaction.
Normal reaction. अब गाड़ी आगे की तरफ जब आप इसको पुश कर रहे हो तो पीछे की तरफ फ्रिक्शन लगेगा कि नहीं लगेगा?
लगेगा।
तो फ्रिक्शन फोर्स कितना होता है? Mu into normal reaction. Clear?
हाँ हाँ सर।
तो पहला फ्रिक्शन जो बनेगा ये किस केस में है? पुश के केस में। मैं पुश लिख लेता हूँ, ये सो नो, क्योंकि ये पुश है।
हाँ सर।
तो F friction push equal to mu into R की जगह M G plus F sine theta. कहिए Yes की नो?
F sine theta. हाँ sir.
M G plus applied force F का sine theta.
F F sine
Done.
Yes sir.
इसे नंबर वन दे दें आप। ये पुश का फ्रिक्शन फोर्स निकला है, ठीक है।
Yes sir.
अब ड्यूरिंग द पुल देखते हैं, अगर आप पुल कर रहे हैं इस डायरेक्शन में थीटा एंगल में, तो देखिए यहाँ पर टूटेगा एफ कॉस थीटा, यस और नो?
Yes sir.
और ऊपर की ओर क्या टूटेगा बेटा? F sine theta.
F sine theta.
Clear है कि not clear?
हाँ सर।
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आर भी लगेगा, नॉर्मल रिएक्शन। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
अब इक्विलिब्रियम की कंडीशन में मैं लिख सकता हूँ F sine theta upward force plus upward में आर लग रहा है इक्वल टू एम जी। बोलिए यस की नो?
Yes sir.
तो नॉर्मल रिएक्शन इक्वल टू हो जाएगा M G minus F sine theta.
M G minus F sine theta.
Clear कि not clear?
हाँ सर।
मतलब पिछले बार ये एफ साइन थीटा ऐड हो रहा था, देखिए फोर्स का नॉर्मल कंपोनेंट, यस और नो?
हाँ यहाँ पे। हाँ सर।
अब इस बार एक्चुअली पुल है तो ऊपर जा रहा है, मतलब उसका इफेक्ट रिड्यूस हो रहा है, कम हो रहा है।
ऊपर जा रहा है। यस।
अब नाउ फ्रिक्शन फोर्स मैं निकालूंगा equal to mu into R, okay.
हाँ सर।
तो फ्रिक्शन फोर्स किसका? पुल का। किसका बेटा?
पुल का।
पुल का म्यू और आर की जगह M G minus F sine theta. Clear कि not clear?
हाँ सर।
अब देखिए फर्स्ट वाले में ऐड हो रहा है, सेकंड वाले में सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो कौन सा वाला पार्ट कम आएगा, पुल वाला कि पुश वाला?
पुल वाला, पुल वाला।
हाँ, तो लिखेंगे friction force in pull is lesser than friction force in push.
Push.
Clear हुआ?
हम्म yes sir.
So it is better to pull a lawn roller than push it. Clear हुआ?
हाँ सर।
हाँ, तो जैसे घर में वाइपर चलाते हैं तो वाइपर में दो प्रकार का वाइपर चला सकते हो, एक आगे धक्का मार के, एक पीछे धक्का मार के। तो ज़्यादा कंफर्टेबल कौन सा वाला होगा? पीछे वाला।
आ, पीछे वाला क्योंकि पुल वाला इजी पड़ता।
खुद आप पीछे हो जाइए, उसको अपनी तरफ खींचिए, है ना।
हाँ सर हाँ
और पता चला आपने उसको आगे करा, पीछे से धक्का मारा तो कहीं फंस गया तो आप ही पलट गए।
सर। हम्म,
समझे कि नहीं समझे?
समझ गया सर।
तो ये नोट कर लीजिए इसको, दोनों केसेस इसके अच्छे डायग्राम बना करके, ओके।
यस सर। हाँ सर।
तो दोनों में पुल और पुश के फ्रिक्शन निकालना है और क्लियर दिख रहा है, इसको वन और टू दे दें और लिख देंगे by one and two, F push friction force of pull is lesser than friction force of push. Done बेटा, चलिए नोट करें इसको।
हाँ सर।
चलिए देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 19 जो है दिखने में आपको टफ लग रहा होगा, मगर, मगर इतना टफ नहीं है, इजी क्वेश्चन है। और long playing record revolve with a speed of 33 S to one by three revolution per minute. तो सबसे पहले ये क्या दे रखी है, इसकी एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है, ठीक है भैया,
हाँ सर।
ये आपको इसकी एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है। ओ, ओके, तो ये क्वेश्चन देखिए जो हमारे पास लिखा हुआ है, a long playing record revolves with a speed of 33 S to one by three revolution per minute. तो ये मान लीजिए ये, ये उसका एक्सल है और इसके चारों तरफ एक प्लेइंग रिकॉर्ड है, ये घूम रहा है।
हाँ सर।
ये प्लेइंग रिकॉर्ड मतलब क्या होता है, पहले वो जो बाजे बजते थे तो इतनी बड़ी बड़ी सीडीज टाइप के आते थे, याद है बेटा?
हाँ सर।
येलो कलर का एक बड़ा सा चोंगा रहता था और नीचे एक सीढ़ी घुमा करती थी ब्लैक से कलर की बड़े तवे की। क्लियर बेटा?
हाँ सर।
तो ये वो प्लेइंग रिकॉर्ड है बेटा, ये देखिए, और यहाँ से पीछे से आके हैंगर रख देते थे वो। तो a long playing record revolves with a speed of 33 S to one by three revolution per minute. तो ओमेगा, ये इसकी फ्रिक्वेंसी दी गई है 33 एस टू, तो ओमेगा इक्वल्स टू क्या होता है, देखो टोटल रेवोल्यूशन कितने हैं, 33 S to one by three revolution per minute. तो 33 थ्री जा 99 और 99 प्लस 1 कितना हो गया, Hundred by three.
Hundred by three.
और एक रेवोल्यूशन में कितने रेडियन होते हैं, 2 पाई, और एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, 60।
Two pi. Sixty seconds.
तो बेटा इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो 200 पाई अपॉन 180, जीरो जीरो कैंसिल कर दिया, तो 20 पाई अपॉन 18 रेडियन पर सेकेंड, ये आ गई इसकी एंगुलर स्पीड या एंगुलर वेलोसिटी, जिसको हम ओमेगा बोलते हैं। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
20 पाई अपॉन 18 ये ओमेगा आ चुका है। आगे क्वेश्चन पढ़ता हूँ। रेडियस दिए भैया 15 सेंटीमीटर, चलो जरूरत पड़ेगी आगे 15 सेंटीमीटर, तो इसको हम सबसे पहले आप बदल लें 15 अपॉन 100 मतलब 0.15 सेंटीमीटर, मीटर सॉरी, होगा कि नहीं होगा बेटा?
हाँ
0.15 मीटर, सेंटीमीटर को मीटर में बदल लिया।
ज़ीरो पॉइंट वन।
ओके,
हाँ sir.
two coins are placed at 4 centimetre and 14 centimetre. ये देखिए 15 सेंटीमीटर की रेडियस है और 4 सेंटीमीटर पे एक पॉइंट रखा हुआ है और 14 सेंटीमीटर पे एक कॉइन रखा हुआ है। क्लियर है बेटा?
हाँ sir.
Away from the center of record. If the coefficient of friction between the coins and the record is 0.15, मतलब आपको म्यू की वैल्यू 0.15 दी गई है। Clear?
Yes sir.
Which of the two coin will reward revolve with the record? कह रहा कौन सा कॉइन घूमेगा और एक कॉइन बेटा बाहर की ओर फेंक जाएगा। बोलो यस और नो।
हाँ सर।
समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो?
समझ रहा हूँ, हाँ हाँ हाँ।
अगर आपको ही मैं यदि यहाँ पे खड़ा कर दूं और इसको एक, एक स्पीड से ज़्यादा यदि मैं इसको घुमाऊंगा, बोलो हाँ है ना, तो पहले तो तुम गिरोगे और फिर घिसटते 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 बाहर की ओर चले आओगे।
हाँ सर। हम्म।
बोलो हाँ है ना।
हाँ सर।
अब आप उस पर घूमते रहो, ये चीज़ डिपेंड करती है कि आपका फ्रिक्शन सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से ज़्यादा है कि नहीं है। बोलिए सोनू।
हाँ सर।
हम्म, तो मतलब कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है बेटा कि अगर आप उस पर टिके हो तो उसकी शर्त है टिके रहने की कि अंदर की ओर, क्योंकि टिके तब रहोगे कि जब आपका अंदर की ओर लगने वाला, क्योंकि खिंचाव आपका बाहर की तरफ है, मोशन आपकी बाहर होनी है, तो आपका अंदर की तरफ लगने वाला centripetal force, sorry friction force mu M G should be greater than बाहर की ओर लगने वाला centripetal force M V square upon R, centrifugal force.
हाँ सर। हम्म। M V square upon R.
Clear?
हाँ सर।
जो इस केस को सेटिस्फाई करेगा वो रुका रहेगा।
अच्छा।
क्लियर?
यस।
मतलब सीधी सीधी बात है, आपको दोनों केसेस के लिए, एक अंदर वाले कॉइन के लिए और एक बाहर वाले कॉइन के लिए क्या निकालना है?
हाँ सर।
म्यू एम जी निकाल लेना है।
हाँ सर।
बोलिए हाँ है ना, वो तो दोनों के लिए सेम ही आएगा।
हाँ हाँ।
यस और नो?
सेम ही आएगा भाई। हाँ सर।
अब देखना है कि किसका mu M G M V square upon R से बड़ा है, अंदर वाले का या बाहर वाले का।
ज़्यादा बड़ा है। हाँ सर। बाहर वाले का।
तो जिसका बड़ा हो जाएगा म्यू एम जी बड़ा, वो रुका रहेगा, और जिसका म्यू एम जी छोटा हो जाएगा वो टूट के बाहर गिर जाएगा। क्लियर कि Not clear?
बाहर कर जाएगा। Yes sir, clear.
तो मतलब केवल लड़ाई किसकी किसकी है? म्यू एम जी की और M V square upon R की।
M V square upon R की।
क्लियर कि not clear?
Cleared है।
कोई प्रॉब्लम?
नहीं सर।
तो यदि देखा जाए कंडीशन बनाने के लिए कि यदि सिक्का रुका रहे तो कंडीशन क्या बनेगी? Mu M G should be greater than और equal to M V square by R. बोलिए सुनो, एम से एम कैंसिल, क्लियर?
आर। हाँ सर। हाँ सर।
एम से एम कैंसिल, तो यहाँ से आर को ऊपर ले जाइए, तो R should be greater than V square upon mu G.
कैंसिल। V square upon R. अच्छा म्यू जी, सॉरी। हाँ।
क्लियर?
हाँ सर, are तो उधर।
V square upon कितना? म्यू जी, है ना, म्यू जी नीचे आ जाएगा।
म्यू जी। हाँ सर।
अब वी की वैल्यू कितनी होती है? We equal to होती आर ओमेगा।
V equal to R omega.
तो यहाँ पे वी की वैल्यू मैं पुट कर, पुट कर दूं तो R एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कुछ और चेंज हो जाएगा अभी। यहाँ पे मैं बताता हूँ अगले पेज में। देखिए क्या सीन था रुके रहने के लिए, mu M G should be greater than और equal to M V square by R. ठीक है बेटा,
यस सर।
हमें लगे हाथों यहाँ पे वी की जगह आर ओमेगा पुट करना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन हमको ओमेगा में दिया गया है और हम जानते हैं रिलेशन जो होता है वी और ओमेगा में v equals to R omega होता है कि नहीं होता।
हाँ सर।
तो mu M G should be greater और इक्वल टू एम वी की जगह आर ओमेगा का whole square by R. So mu M G greater than और equal to M R square omega square upon R. Clear कि not clear बेटा?
क्लियर है सर।
एक आर से एक आर कैंसिल, एम से एम कैंसिल। बोलो बेटिया क्लियर है?
हाँ सर।
तो mu g should be greater than और equal to R omega square.
Omega square.
Okay, तो R omega square less than और इक्वल टू म्यू जी,
हाँ। म्यू जी।
ठीक है ना, किसके लिए?
हाँ सर।
रुके रहने के लिए, है ना।
हाँ सर।
तो R is less than और equal to mu g upon omega square.
Mu g upon Omega square.
अब आप mu g upon omega square की वैल्यू निकाल लें और देख लें कि रेडियस किसकी कम आ रही है। अगर जिसकी रेडियस इससे कम आएगी, जो हमको पता है दो रेडियस है, है ना, तो वो वाला कॉइन रुका रहेगा।
हाँ सर।
रुका रहेगा कि नहीं रुका रहेगा?
रुका रहेगा।
सच में आपको ये समझ में आया कि आपने हाँ में हाँ मिला दी बस,
समझ आया आधा से आधा।
पक आधा सा
आधा से आधा समझ आ गया, लेकिन ये भी समझ आ गया।
नहीं नहीं आधा समझ में आया ना आपको।
बस स्टार्टिंग का पार्ट, स्टार्टिंग का थोड़ा पार्ट।
अच्छा स्टार्टिंग का पार्ट नहीं आया। स्टार्टिंग का पार्ट भैया आपको ओमेगा दिया था, बोलिए हाँ।
हाँ हाँ हाँ।
अब ओमेगा हमने निकाल लिया, बाकी सब कुछ दिया हुआ है। अब भाई कंडीशन कह रहा है कि कॉइन रुका रहे, तो कॉइन रुका रहेगा तो भैया कॉइन किस कारण से रुका रहेगा? फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा रहेगा,
म्यू फ्रिक्शन फोर्स, हाँ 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 हाँ।
यस और नो,
फ्रिक्शन फोर्स, हाँ हाँ, ज़्यादा रहेगा तभी रुका रहेगा।
ठीक है ना,
यस सर।
क्योंकि यदि कॉइन फ्रिक्शन कम होगा तो बाहर गिर जाएगा, मतलब फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा होना चाहिए, यस और नो, उसके सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा होना चाहिए, सही बोल रहा हूँ?
हाँ सर। यस सर। हाँ सर।
तो देखिए R less than M G upon mu g upon omega square, हमने क्या निकाला है, हम्म ये देखिए R less than mu g upon omega square, निकाला कि नहीं निकाला?
हाँ। U G upon omega square. हाँ सर, हाँ सर।
क्लियर है भाई?
यस सर।
यही कंडीशन इन्होंने भी लगा दी है कि M V square M R omega square जो है ठीक है ना?
हाँ सर।
कह रहा है maximum force due to static force should be greater than M V square upon R मतलब फ्रिक्शन का जो फोर्स है वो बड़ा होना चाहिए। समझ गए ना? स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ सर। यस सर आया।
तो फ्रिक्शन फोर्स की जो वैल्यू है that should be greater than M V square upon R और वी की जगह आर ओमेगा पुट कर दोगे तो ये आ जाएगा। क्लियर?
हाँ सर हाँ सर।
एक बार फिर से मैं कर देता हूँ। Friction force should be greater than और equal to centrifugal force. Centrifugal उसको बाहर खींच रहा है, that is equal to M V square upon R. Clear?
हाँ सर।
फ्रिक्शन फोर्स कितना होता है? Mu into R.
Mu into R.
और आर कितना लगेगा? M G should be greater than और equal to M V की जगह आर ओमेगा, तो R square omega square upon R.
R M G हो जाएगा। Greater than equal to M V square by R. अच्छा ठीक है sir are omega.
Clear? एक आर से एक are cancel, एक कट गया ना बेटा।
हाँ सर are cut जाएगा एक। एम आर ओमेगा स्क्वायर हाँ सर।
हाँ, तो एम से एम भी कट गया। क्लियर?
हाँ सर हाँ सर।
यहाँ पर केवल क्या बच गया? आर ओमेगा स्क्वायर इधर बच गया, mu G greater than. Clear?
हाँ सर।
पलट करके लिखिए, R omega square should be less than और equal to mu G, so R less Than और equal to mu G upon omega square.
Yes. Mu G upon Omega square.
Clear?
Yes sir.
हाँ, तो यही आया है mu G upon omega square. Clear? तो R is less than और equal to mu G upon omega square, R less than होना चाहिए।
Done sir हाँ sir.
म्यू की वैल्यू कितनी दी गई है क्वेश्चन में देखिए,
म्यू की वैल्यू
म्यू की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दी गई है? Zero point one five.
zero point one five.
तो म्यू की वैल्यू 0.15। जी यानी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कुछ नहीं दिया है, मतलब 9.8 ले लीजिए।
Gravitation acceleration nine point eight हाँ सर।
और ओमेगा जो हमारा आया हुआ है, यहाँ लिखा हुआ था फर्स्ट स्लाइड में, ओमेगा हमने निकाल लिया था twenty upon eighteen pi, twenty pi by eighteen, Twenty pi by eighteen आया था बेटा।
Twenty upon eight twenty pi by eighteen. हाँ सर।
तो ओमेगा की वैल्यू मैं रख देता हूँ ट्वेंटी पाई बाई एटीन,
एटीन ऊपर।
हाँ twenty pi by eighteen, so twenty into twenty two upon Seven into eighteen.
twenty two by seven.
Clear?
हाँ सर।
टू टेन जा ट्वेंटी, टू नाइन जा एटीन। क्लियर?
हाँ सर।
तो कितना हो गया? टू ट्वेंटी नाइन सेवन जा sixty three. Clear?
Sixty three sixty three हाँ सर।
तो ट्वेंटी टू बाई सेवन रख दिया, ट्वेंटी पाई बाई एटीन, एक मिनट जी की वैल्यू, हाँ ठीक है नाइन पॉइंट एट है। तो बेटा यहाँ पे टू ट्वेंटी पुट हो गया, बोलो हाँ है ना।
हाँ सर।
Mu g upon omega square. अच्छा स्क्वायर भी है तो 220 दो बार, बोलो यस और नो।
हाँ सर।
और 63 63 भी दो बार।
दो बार अच्छा हाँ ना ओमेगा स्क्वायर।
क्लियर है?
हाँ सर।
ठीक है बेटा।
Yes sir.
हाँ तो 63 63 भी दो बार और यहाँ पे हो गया। चलिए श्योर, अब एक काम करिए, कैलकुलेटर निकालिए। R is less than or equal to zero point one five into nine point eight into sixty three into sixty three.
करो।
Zero point one five into nine point eight. Okay
हाँ सर।
बोलो
सर फाइव एट थ्री पूरा रुको आंसर बोलो।
बोलो फाइव एट थ्री, जोर से बोलो।
हाँ sir five eight three four point four three by four eight four four zero zero.
Four eight four Zero zero, ठीक है ना।
Zero zero.
चलो डिवाइड कर दो इसको बेटा four eight four double zero से। कितना आया?
एक second.
Zero point
Four eight four zero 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 point one two zero zero पता नहीं कहाँ।
zero point one two, चलो मान लेते हैं zero point one two, answer metre में है, बोलो क्लियर।
हाँ सर।
तो सेंटीमीटर में बदलोगे तो R equals to twelve centimetre, clear कि not clear?
Yes sir.
मतलब आर की वैल्यू बारह सेंटीमीटर से कम होनी चाहिए, क्लियर कि not clear?
Yes sir clear sir.
भाई मीटर में सौ का मल्टीप्लाई करोगे तो चेक कर लेता हूँ भाई सही किया कि नहीं किया अपन ने। तो बिल्कुल वाह क्या बात है, बिल्कुल सही है आंसर, are की वैल्यू बारह सेंटीमीटर से कम होनी चाहिए, क्लियर।
हाँ सर। हाँ सर।
अब यहाँ पर दो कॉइन है अपने पास में, एक कॉइन रखा हुआ है चौदह सेंटीमीटर पे, एक रखा है चार पे, तो बारह से कम में कौन वाला रखा है? फर्स्ट वाला।
फर्स्ट वाला है।
तो फर्स्ट वाला फ्रिक्शन से नहीं गिरेगा और सेकंड वाला जो है गिर जाएगा।
दूसरे वाले से, से गिर जाएगा।
समझ में आ गया?
हाँ सर।
तो the first coin will not slip, बोलो ठीक है।
हम्म यस सर।
तो ये देखिए ये एप्लीकेशन था प्योर प्योर है ना, प्यारा क्वेश्चन।
हाँ सर। हाँ।
हाँ मतलब टफ नहीं है, टफ नहीं कह सकते आप इसको, हाँ लंबा है और थोड़ी कैलकुलेशन।
लंबा है। थोड़ा टाइम हाँ।
चलिए एनीवे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताऊं।
ट्वेंटी कर दो सर।
A car drive along a straight level frictionless road by engine delivering constant power, ये मैंने आपको करा रखा है बट आप भूल गए हैं,
यस सर।
ठीक है ना। कह रहा how is the velocity of car, आपको वेलोसिटी निकालनी है कार की, ठीक है।
हाँ sir. हाँ सर।
वेलोसिटी की रिलेशनशिप आपको निकालनी है। चलिए देखिए कैसे निकालते हैं। A car drives along a straight line frictionless road by engine delivering constant power, मतलब भैया P की वैल्यू आपकी कांस्टेंट है, क्लियर।
हाँ sir.
Now power is equal to होता है D W by D T बोलिए सोनू
हाँ सर।
एक पावर का और फार्मूला होता है power is equals to F into V होता है कि नहीं होता?
Yes sir.
Power equal to होता है F into V Okay
F into V. हाँ सर।
चलिए ठीक है। तो यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो power is equal to F into V तो पावर यहाँ पे कांस्टेंट है है कि नहीं है?
हम्म हम्म।
फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन और यहाँ पे we clear कि not clear
हम्म।
तो K upon M equal to A A मतलब D V by D T और यहाँ पे वी बोलो यस और नो भाई ए का मतलब क्या हो जाएगा?
जी। हाँ सर।
D V by D T और ये वी है।
यस सर
दिक्कत है क्या कोई?
नहीं नहीं।
तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? मैं लिख सकता हूँ V D V equals to K upon M और साथ में डी टी क्लियर कि not clear लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता?
हाँ सर हाँ सर। बिल्कुल सर।
अब देखिए के भी कांस्टेंट है एम भी कांस्टेंट है डी टी है और हमारे पास क्या आ चुका है? V D V is equals to K upon M D T right integration both side कर दीजिए।
Yes sir.
तो वी डी वी का इंटीग्रेशन कितना आएगा? श्योर बोलिए।
हाँ सर।
वी डी वी का इंटीग्रेशन we का इंटीग्रेशन बताइए वी की पावर वन है।
हम्म sir V V V square V square होगा क्या? V square by two.
हम्म ठीक, बिल्कुल सही।
V V two.
V square by two X to the power N plus one upon N plus one होता है एन तो वन है ना?
हाँ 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 sir.
Clear V square by two equal to K upon M constant है।
हाँ हाँ सर।
केवल इंटीग्रेशन के अंदर डी टी बनेगा।
डी टी बनेगा।
डी टी का कितना हो जाएगा?
डी टी का sir D T square by two.
बहुत शानदार। विश्व गुरु भारत को आप ही बनाएँगे।
Sorry T T हो जाएगा। क्या बोल दिया?
K upon M into T ठीक है ना?
हाँ सर। हाँ मैं सोचा सर आप पूछ रहे हो
वी स्क्वायर बाई टू ठीक है?
हाँ सर।
क्लियर हो गया?
हाँ सर।
तो V square equal to two constant K constant M constant केवल वेरिएबल टी है। बोलिए हाँ है ना?
हम्म हम्म।
तो ये पूरा का पूरा कांस्टेंट है कि नहीं है?
हाँ।
तो कांस्टेंट आएगा तो प्रोपोर्शनलिटी आएगी कि नहीं आएगी?
आएगी।
तो v is proportional to under root T हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
हो जाएगा।
तो आंसर वेलोसिटी जो होगी टी के रूट के प्रोपोर्शनल आ रही हमारी। अब आंसर देखते हैं। क्या बात है। बिल्कुल सही। ठीक है?
हाँ सर।
समझ में आया कि नहीं आया?
आ गया।
चलिए नोट करिए इसको तसल्ली से। बहुत ही अच्छा सवाल, बहुत प्यारा सवाल। देखिए, पहले मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है, फिर मैं यहाँ पे आ गया हूँ, फिर मैं यहाँ पे आ गया हूँ। तो ये पार्ट नंबर वन, ये पार्ट नंबर टू और ये पार्ट नंबर थ्री। नोट कर लें इसको।
यस।
अब सो रहा सर इसके बाद में।
ठीक है ना?
वो वाला आता है क्योंकि सर।
देखिए अगला जो क्वेश्चन है, prove that the impulse received during the impact is equal to the total change in momentum. Clear है?
हाँ सर।
कह रहा है कि बताइए इम्पल्स जो होता है वो टोटल चेंज इन मोमेंटम के इक्वल होता है। तो यदि इन शॉर्ट एकदम बातों बातों में मैं आपसे कहूँ तो आप जानते हैं कि F इक्वल टू होता है delta P upon delta T. Clear?
हाँ सर।
तो यहाँ से इसको आप कर देंगे तो F into delta T equal to कितना आ जाएगा, डेल्टा P.
Integral F into delta T T P
और एफ इंटू डेल्टा टी को ही क्या बोलते हैं हम, इम्पल्स, और ये होता है change in Momentum.
इम्पल्स कहते हैं। change in momentum.
ठीक है, अब थ्योरेटिकली आपको इसको लिखना पड़ेगा, बट इतना आसान नहीं है नंबर पाना।
हाँ सर।
तो देखिए कैसे लिखेंगे theoretically.
इसके लिए करना पड़ेगा हाँ वो वो।
Yes, F equal to होता है D P by D T, F D T equal to D P, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे, जीरो से लेकर टी तक की लिमिट में F D T equal to P two minus P one, है ना।
हाँ sir. hmm. T two minus one हाँ sir.
F D T zero T से लेकर टी क्या कहलाता है, इम्पल्स ऑफ द फोर्स, और ये P two minus P one क्या कहलाता है, change in momentum.
हाँ
Clear?
Yes sir. हाँ सर।
तो अब यहाँ आपको पूरे चार में से चार मार्क्स मिल जाएँगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इसकी प्लीज़ प्रैक्टिस आप कर लें एक बार, आपको ये बनना चाहिए, क्योंकि इम्पल्स मोमेंटम थ्योरम बहुत बार आई हुई है।
हाँ सर।
ठीक है,
यस सर.
ओके। अब इम्पल्स मोमेंटम थ्योरम के बाद कोई इसमें खास सवाल नहीं है, सारे सवाल लगभग लगभग इजी हैं।
Yes sir.
ठीक है ना, एक दो सवाल बहुत टफ है, चलिए, बट अब उनके लिए अपने पास वक्त नहीं बचा है तो मैं आप पे दबाव नहीं डालूँगा, बस आप इम्पल्स मोमेंटम थ्योरम लिख लें।
हाँ सर।
और दोस्तों आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त।